हे गाइज, वेलकम टू गवर्मेंट जोग्स ग्यान यूटूब चैनल गाइज, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे SSC MTS और हवलदार के निव रिकूटमेंट नोटिफिकेशन ओनलाइन फॉर्म एपलाई प्रोसेस के बारे में जिहां दोस्तों स्टाफ सेलेक्शन कमीशन ने MTS और हवलदार के खाली पदों को बढ़ने के लिए जिहां दोस्तों 1558 खाली पदों को बढ़ने के लिए नोटिफिकेशन जारी कर दिया है कैसे आप इन पोस्ट के लिए बिना कोई मिस्टेक के हुए अपलाई कर सकते हो पूरी जानकारे मापको step by step रिष्टेशन से लेकर प्रिंट तक देंगे बस आपको इस वीडियो को इसकिप के बिना सुरू से लेकर end तक देखना है उसके बाद वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेर कर दें चैनल पर नए हो तो इसे सब्सक्राइब कर ले तो गाइस बिना कोई वक्त गमाए चलिए सुरू करते हैं आपको इस वीडियो के description box में हमारी website ind-sherkari-nokri.in के इस page का link में जाएगा यहाँ पर आपको इस भर्ती के regarding पूरी detail प्रवाइड करा दे गई है करमचारी चेर आयोग HSE ने multi-tasking staff MTS और हवालदार के 1558 खाली पदों को भढ़ने के लिए notification जारी कर दिया है 30 जून 2023 से 21 जुलाई 2023 तक आप apply कर सकते हो 10 वी past candidate all India से इस भर्ती के लिए apply कर सकते है आपको इस page को नीचे scroll down करना है important link section में आ कर official notification PDF link पर किलिक करके इस भर्ती के notification को open कर लेना है और इसमें से आपको पूरी detail रीड करनी है उसके बाद आपको apply करना है apply के लिए भी पर आपको apply online का link दिया गया है जैसे ही आप apply online के इस link पर किलिक करोगे तो आपके सामने यहाँ पर SSC का ये official portal खुल जाएगा यहाँ पर अगर आपने पहले से registration कर रखा है तो आपको अपना registration number, password और ये capture image यहाँ पर enter करने के बाद login कर लेना है और फिर अपना form फिल करना है और अगर आप SSC की किसी भी भरती के लिए first time apply करने जा रहे हो तो यहाँ पर आपको सबसे पहले new user register now इस link पर किलिक करके अपना registration कर लेना है यहाँ पर आपको अपनी basic details enter करनी है और अपना registration कर लेना है सबसे पहले यहाँ पर आपको बताना है कि क्या आपके पास आधार कार्ड है yes या no आप यहाँ से select कर सकते हो no अगर आप select करते हो तो यहाँ से आपको दूसरी ID select करनी होगी pen card, passport, daughter ID card और अगर आपके पास आधार कार्ड है तो यहाँ पर आपके सामने id का ये column disable कर दिया जाएगा, उसके बाद यहाँ पर आपको अपना नाम एंटर करना है, next यहाँ पर आपको नाम अपना एक बार फिर से एंटर करना है, उसके बाद यहाँ पर आपको बताना है कि क्या आपने कभी अपना नाम change किया है या फिर नह येस अगर आप करते हो तो नाम यहाँ पर आपको enter कर देना है और otherwise आपको यहाँ पर no select करना है उसके बाद यहाँ पर आपको अपने father का नाम enter करना है next यहाँ पर आपको अपने father का नाम एक बार फिर से enter करना है यहाँ पर आपको सभी details दो बार enter करनी है verify करने के लिए next यहा पर आपको एक बार फिर से अपनी मदर का नाम एंटर करना है फिर आपको यहाँ पर अपनी डेटो बट इस केलेंडर में से सेलेट कर लेनी है आपको अपनी डेटो बट एक बार फिर से यहाँ पर वेरिफाई करनी है मींस इस केलेंडर में से अपनी डेटो बट आपको एक ब पर फिर से verify करना है यानि कि दुबारा से आपको अपने education board का नाम यहाँ पर enter करना है, select कर लेना है, उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी 10th class का roll number enter करना है, next आपको यहाँ पर अपना roll number एक बार फिर से enter करके verify कर लेना है, same number आपका यहाँ पर होना चाहिए, जो आपने ऊप पर enter किया है, उसके बाद यहाँ पर आपको passing year बताना है अपनी 10th class का, कि कौन से साल में आपने अपनी 10th class पास की थी, next यहाँ पर आपको वो passing year एक पार फिर से select कर लेना है, और फिर आपको यहाँ पर अपना gender select करना है, male, female या फिर transgender, और यहाँ पर आपको अपना gender एक प कितने qualified हो, higher, second education, diploma, graduation, post graduation, अपने according यहाँ पर आप अपनी higher qualification select कर सकते हो, next यहाँ पर आपको अपना mobile number enter करना है, mobile number आपको एक बार फिर से verify करना है, यानि कि एक बार फिर से आपको अपना mobile number यहाँ पर enter करना है, mobile number एंटर करने के बाद यहाँ पर आपको अपनी email id एंटर करनी है उसको एक बार फिर से आपको verify कर लेना है यानि कि आपको एक बार फिर से अपनी email id यहाँ पर एंटर करनी है next यहाँ पर आपको अपना state सेलेक्ट करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको Save button पर किलिक करना है Save button पर किलिक करने के बाद आपके सामने यहाँ पर एक pop-up show होगा यहाँ पर आपको बताया गया है कि एक OTP आपके registered mobile number पर और एक email ID पर submit होगा अलग-अलग दोनों OTP होंगे उनको आपको confirm करना है फिर आपको यहाँ पर confirm बटन पर किलिक करना है फिर आपको यहाँ पर close बटन पर किलिक करना है यहाँ पर आपका registration हो चुका है आपको अपनी email ID और mobile number पर जो OTP आया है उनको भी यहाँ पर verify करना है OK पर आपको किलिक करना है फिर आपके सामने यहाँ पर SSC का यह official portal खुल जाएगा homepage पर आपको यहाँ पर अपना user registration number और password एंटर करने के बाद यह capture फिल करना है और फिल login कर लेना है आपका registration number और password आपकी registered email id और mobile number पर submit कर जागया है वहाँ से आपको अपना username registration number और password एंटर करना है और login कर लेना है login करने के बाद आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरह से interface कुलेगा यहाँ पर आपको सबसे पहले अपना password चेंज करना है यह must है सबसे पहले यहाँ पर आपको अपना old password डालना है जो password आपके mobile number या फिर registered email id पर आया है वो password आपको यहाँ पर डालना है और फिर आपको यहाँ पर अपना new password करना है याद रहे आपका password alpha numeric format में होना चाहिए at least 8 character यहाँ पर जी हाँ दोस्तों 8 character का minimum आपका password होना चाहिए हम आपको दिखाते हैं कि कैसे आप अपना alpha numeric password की create कर सकते हो काई आपको अपने alpha numeric password में एक capital letter लेना है उसके बाद आपको कोई भी small letter ले लेना है फिर आपको एक special sign जैसे कि add the rate, dollar या फिर hash ले लेना है उसके बाद एक numerical number यहाँ पर आपको लेना है यानि कि number आपके password में होना चाहिए 123456789 आप कुछ भी ले सकते हो हम आपको जेश्ट यह एक sample के तोर पर दिखा रही है आपका password इस format में होना चाहिए तो alpha numeric format में अपना password यहाँ पर set करने के बाद आपको submit बटन पर किलिक करना है password आपको यहाँ पर दो बार enter करना होगा new password फिल्ड में और यहाँ पर confirm password फिल्ड में submit करने के बाद आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरह से message हो हो जाएगा कि आपका password successfully change हो चुका है अब आपको दो बारा से login करना है close पर किलिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपना username या फिरेश्टेशन नमपर एंटर करने के बाद अब अपना new password एंटर करना है जो अभी अभी आपने alpha numeric format में create किया है उसके बाद यहाँ पर यह capture enter करना है और फिर login कर लेना है login करने के बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह से interface खुलेगा यहाँ पर आपको सभी fields fill up मिलेंगी क्योंकि registration time पर आपने अपनी सभी details एंटर की थी बस यहाँ पर आपको अब next button पर किलिक करना है उसके बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ इस तरह से interface खुलेगा यहाँ पर आपको अपनी additional और contact details provide करानी है सबसे पहले यहाँ पर आपको अपनी category select करनी है general, EWS, OBC, SC या फिर HD उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी category एक बार फिर से verify करनी है आपको यहाँ पर mostly सभी fields दो बार enter करनी है या फिर select करनी है उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी nationality select करनी है nationality select करने के बाद आपको identification marks यहाँ पर enter करना है अगर आपकी body पर कहीं कोई cut या फिर deal का निशान है आप उस palace का name यहाँ पर enter कर सकते हो फिर आप से पूछा गया है कि क्या आप person with benchmark disabilities यानकि PWBD से belong करते हो yes या no आपको यहाँ पर select कर लेना है yes अगर यहाँ पर आप select करते हो तो उस disability का type आपको यहाँ से select करना है और अपनी disability certificate का number फिर आपको यहाँ पर enter करना होगा next यहाँ पर आपको अपना state select कर लेना है state select करने के बाद यहाँ पर आपको अपना district select करना है और फिर अपना pin code यहाँ पर आपको enter करना है pin code enter करने के बाद आपको यहाँ पर बताना है कि क्या आपका permanent address और present address सेम है तो आपको यहाँ पर yes पर click कर देना है और अगर same नहीं है तो यहाँ पर आपको no पर click करके अपना present address इस field में enter कर देना है फिर आप से यहाँ पर अगर आप इंडिया से अलग किसी country से बिलों करते हो तो उसकी national details आपको यहाँ पर fill करनी है अगर आपने इंडिया उपर select किया है अपनी nationality में तो आपको यहाँ पर यह field disable कर दी जाएगी सभी details यहाँ पर fill करने के बाद आपको save button पर click करना है फिर आपके सामने यहाँ पर message तो हो जाएगा कि आपकी additional और contact details successfully save हो चुकी है अब आपको यहाँ पर close पर click करना है next यहाँ पर आपके सामने declaration center खुल जाएगा आपको यहाँ पर I agree इस check box को ok करना है और फिर final submit button पर click करने के बाद आपके mobile और email id पर दो OTP आएगे आपको उन्हें यहाँ पर enter कर देना है mobile OTP field में mobile का OTP और email id field में email का OTP आपको fill करना है उसके बाद आपको यहाँ पर यह capture कर देना है और फिर submit button पर click करना है फिर आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरह से interface खुलेगा यहाँ पर आपको बताया जा रहा है कि आपका registration successfully complete हो चुका है registration number आपको provide करा दिया गया है आप and हवलदार CBIC and CBN Examination 2023 के section में आकर apply case link पर click कर देना है उसके बाद आपके सामने यहाँ पर कुछ इस तरह से interface खुलेगा अब यहाँ पर आपको examination center select कर लेने हैं तीन choices आपको provide कराई गई है center 1, 2, 3 इन तीन section में आपको अपने तीन examination center select कर लेने हैं अपने choice के according फिर यहाँ पर आपको अपने paper का medium select कर लेना है किस language में आप अपना paper यहाँ पर चाहते हैं next यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि क्या आप EX serviceman है अगर हैं तो yes करें और फिर उसकी detail भर दें नहीं है तो यहाँ पर आपको no select कर लेना है उसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि क्या आप जिहाँ दोस्तों आपको physical limitations है right edge पर 12.2 और 8.3 के आपको 12.2 और 8.3 पर आपको no select कर लेना है तो यहाँ पर आपको no select कर लेना है उसके बाद यहाँ पर आपको state code show कर दे जाएंगे जिस भी state के लिए आप apply करना चाते हो जैसे कि चंडिगड के लिए 11 है चंडिगड MTS के लिए 11 है चंडिगड MTS के लिए 12 यहाँ पर आपको state code दे गई है आपको state code को यहाँ पर fill करना है जिस state के लिए आप apply करना चाते है उसका state code आपको यहाँ पर fill करना है और बाकी के सभी columns में आपको x fill कर देना है जिहाँ दोस्तों जिन particular state में आप apply करना च उनका state code आपको यहां पर fill कर देना है और बागी की सभी columns में आपको X fill कर देना है उसके बाद आपको इस page को नीचे scroll down करना है फिर यहां पर आपको अपनी highest qualification select कर लेनी है next यहां पर आपको अपनी educational qualification जो qualifying educational qualification का criteria है MTS और होलदार की post के लिए आपको यहां पर 10th या फिर equivalent to 10th standard option select कर लेना है फिर यहां पर आपको अपनी 10th class की detail fill करनी है सबसे पहले यहां पर आपको status बताना है कि आप pass out हो चुके है passing year आपको select कर लेना है यहां पर आपको अपको अपनी percentage एंटर कर देनी है CGPA में आपका result है तो आपको CGPA यहां पर एंटर कर देना है उसके बाद आपसे पूछा गया कि क्या आप अपनी information को personal करना चाहते हैं अगर चाहते हैं तो yes करें नहीं तो no option select कर ले next यहां पर आपको अपना photograph और signature upload करने है आपका photo 20KB से 50KB के बीच में होना चाहिए JPG या फिर JPG format में size उसका 3.5 cm width और 4. cm height होनी चाहिए ऐसे ही यहां पर आपको अपने signature upload करने है आपके signature 10KB से 20KB के बीच में JPG, JPG format में होने चाहिए इसका size 4 cm width और 2.0 cm height होनी चाहिए आपको choose file button पर click करना है file को यहां पर select कर लेना है और उसे upload कर देना है इस तरह से यहां पर आपको one by one करके अपना photo और signature यहां पर upload कर देने है यहां पर आपसे पूचा गया है कि आपका photo 21 April 2023 के बाद का खीचा होना चाहिए यहां पर आपको yes options लेक कर लेना है फिर आपको declaration section में आकर इन सभी details को read करना है I agree checkbox को ok करना है यह capture code यहां पर fill करना है और फिर preview button पर click कर देना है उसके बाद आपको आपके application form का पूरा preview show कर दे जाएगा अगर कहीं पर कोई mistake होगी तो आप edit button पर click करके edit कर सकते हो नहीं तो आपको अपना application form finally submit कर देना होगा submit button पर click करने के बाद आपका application form successfully SSC को submit कर दिया जाएगा उसके बाद आपको अपने dashboard में आना है और यहां पर application status link पर click करके अपने application form का status check out कर लेना है जिन candidates को fees जमा करानी है वो payment button पर click करके अपना application fees का payment कर सकते हैं साथ यहां पर आपको print का link भी दिया गया है आप print के इस link पर click करके अपने application form का एक print out ले सकते हो future use के लिए future reference के लिए तो दोस्तो ऐसे आप SSC, MTS और हवलदार की इस post के लिए इस भरती के लिए apply कर सकते हो आज की इस वीडियो में बस इतना ही I hope इस वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो इसे like और share करें चैनल पर नए हो तो इसे subscribe कर लें Thanks for watching